इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप एक lottery website कैसे बना सकते हो और आपका जो भी यूज़र होगा जो टिकट को बाय करेगा, अगर वो विन करता है तो आप उसको वो जो भी प्राइस होगा या जो भी प्रोडक्ट होगा वो आप उसको दे सकते हो। तो वेबसाइट का मैं आपको एक डेमो दिखाता हूँ। इस तरह का आपका वेबसाइट आएगा और यहाँ पे आपको लाइव कंपटीशन का एक सेक्शन मिलेगा और आप जितने भी यहाँ पे कंपटीशन ऐड करोगे वो सब यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे मैंने डेमो के लिए Moto G forty five mobile यहाँ पे ऐड किया है और जो टिकट का लिमिट है वो सेवेंटी है। ओके, और यहाँ पे एक टाइमर भी चल रहा है, यानी कि एट दिन बाद ये जो कंपटीशन होगा वो ड्रॉ हो जाएगा। तो इस तरह से आप मल्टीपल यहाँ पे कंपटीशन ऐड कर सकते हो। उसमें आप आईफोन, अगर आपको कार या बाइक या जो भी आपको यहाँ पे प्राइस रखना है कंपटीशन में और जो भी टिकट का प्राइस रखना है वो आप एडमिन पैनल से सेट कर सकते हो। ओके, और यहाँ पे आपको जो भी टाइमर सेट करना है, मतलब कितने दिन बाद ये जो कंपटीशन होगा वो ड्रॉ हो जाएगा, वो आप सब एडमिन पैनल से सेट कर सकते हो। तो आपका जो भी यूज़र होगा अगर उसको टिकट बाय करना होगा तो फर्स्ट उसको यहाँ पे बाय टिकट पे क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे टिकट का उसको अमाउंट सेलेक्ट करना होगा। अगर उसको एक टिकट चाहिए या मल्टीपल अगर उसको टिकट चाहिए होंगे तो यहाँ से वो ऐड कर सकता है। नेक्स्ट उसको यहाँ पे टिकट का नंबर सेलेक्ट करना होगा। वो यहाँ पे मैन्युअली कोई भी नंबर यहाँ पे टिकट का सिलेक्ट कर सकता है, सिंगल या मल्टीपल, उसको जितने भी यहाँ पे टिकट्स चाहिए होंगे वो सब यहाँ से वो सिलेक्ट कर सकता है। और नेक्स्ट यहाँ पे वो कार्ट में जाके यहाँ से पेमेंट करके टिकट को बुक कर सकता है। ओके, तो इस तरह से ये वर्क करता है। और इसका मैं एडमिन पैनल में आपको दिखा देता हूँ। तो इसमें आपको यहाँ पे पेमेंट गेटवे का ऑप्शन मिल जाता है। यहाँ पे आप ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों पेमेंट गेटवे ऐड कर सकते हो। और मैनुअल में आप यूपीआई, क्रिप्टो, आपको जो भी पेमेंट सिस्टम ऐड करना है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट अगर आपको यहाँ पे कंपटीशन को अगर आपकी वेबसाइट में ऐड करना होगा तो उसके लिए आपको यहाँ पे कंपटीशन वाले ऑप्शन में आना है। फर्स्ट आपको यहाँ पे कैटेगरीज को ऐड करना होगा। तो यहाँ पे मैं एक कार कंपटीशन ऐड कर देता हूँ। आप यहाँ पे जो भी कंपटीशन ऐड करना चाहते हो फर्स्ट उसका आपको यहाँ पे कैटेगरी ऐड करनी होगी। नेक्स्ट आपको यहाँ पे मैनेज वाले ऑप्शन में आना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे लाइव वाले ऑप्शन पे जाना है। मैंने ऑलरेडी यहाँ पे एक कंपटीशन को यहाँ पे सेट करके रखा था। अगर आपको एक और अगर कंपटीशन यहाँ पे ऐड करना है तो उसके लिए आपको यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करना है।
नेक्स्ट आपको यहाँ पे इसको नेम सेट करना है, मीन्स जो भी आप प्राइस सेट करना चाहते हो, अगर आप मोबाइल सेट करना चाहते हो तो मोबाइल का नेम आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पे कंपटीशन का टाइप सेलेक्ट करना है। ओके, टिकट का प्राइस आप कितना सेट करना चाहते हो वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे नंबर ऑफ़ टिकट्स को ऐड करना है, तो यहाँ पे मैं सिक्सटी कर देता हूँ, यानी कि इससे ज़्यादा जो होंगे वो टिकट सेल नहीं होंगे, मैक्स इतने ही आएंगे। नेक्स्ट आपको यहाँ पे मैक्स बाय पर पर्सन सेट करना है, यानी कि एक जो पर्सन होगा वो कितने टिकट्स बाय कर सकता है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे टिकट स्टार्ट फ्रॉम करना है, तो यहाँ पे मैं वन कर देता हूँ। यहाँ पे आपको सेगमेंट में भी नंबर ऐड करना होगा, आप कोई भी यहाँ पे नंबर ऐड कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पे इंस्टेंट चूज वेरिएशन में आप कोई भी नंबर ऐड कर सकते हो, लेकिन वो थ्री से ज़्यादा होना नहीं चाहिए। नेक्स्ट आपको यहाँ पे number of winner ticket set करना है, तो यहाँ पे मैं वन सेट कर देता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ड्रॉ डेट सेट करनी है, यानी कि इसके बाद जो होगा वो जो कंपटीशन होगा वो एंड हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट आपको यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऐड करना है और सेम आपको यहाँ पे प्राइस इन्फो भी यहाँ पे सेट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे इमेज सेट करनी है और इमेज की जो साइज़ है वो six forty x four fifty pixel में है, तो आपको इसी विड्थ और हाइट में इसको यहाँ पे अपलोड करना होगा। ओके, तो यहाँ आप देख सकते हैं हमारा जो सेकंड जो कंपटीशन है वो ऐड हो चुका है। यहाँ पे मैंने मोटो जी एटी फाइव मोबाइल को सेट किया है और ये जो कंपटीशन है ये फिफ्टी थ्री डे चलने वाला है। ओके, और जैसे ही यहाँ पे ये कंप्लीट हो जाएगा कंपटीशन तो यहाँ पे आपको विनर मिल जाएगा। अगर आपको ये कोड फ्री में चाहिए तो उसके लिए आपको मेरे होस्टिंग से वेब होस्टिंग को बाय करना होगा। तो यहाँ पे आपको वेब होस्टिंग में गोल्ड और डायमंड इनमें से किसी एक प्लान को वन ईयर के लिए बाय करना है। अगर आप वन ईयर के लिए यानी कि एक साल के लिए इसको बाय करते हो तो आपको जो ये कोड है ये फ्री में मिल जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं कि आप स्क्रिप्ट को कैसे सेटअप कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको अपने सी पैनल के फाइल मैनेजर में जाना है और यहाँ पे आपको इसका जो Source Code है उसको आपको अपलोड करना होगा। तो मैंने ऑलरेडी इसको अपलोड किया है, मैं इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। एक्सट्रैक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे कोर वाले फोल्डर में आना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डॉट ई एन वी इस फाइल को एडिट करना होगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे आपका जो डोमेन होगा उसको आपको यहाँ पे ऐड करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डाटाबेस डिटेल्स को ऐड करना है। तो उसके लिए सबसे पहले मैं अपने सी पैनल में डाटाबेस बना लेता हूँ।
तो यहाँ पे मैं एक गेम नाम से डाटाबेस क्रिएट कर लेता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पे यूज़र को भी क्रिएट करना है और यहाँ पे जो पासवर्ड होगा उस पासवर्ड को आपको कॉपी करके यहाँ पे ई एन वी वाले फाइल में अपडेट करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे आपका जो यूज़र होगा और डाटाबेस होगा उसको ऐड करना होगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ऑल प्रिविलेजेस पे टिक करके इसको मेक सेव करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे डाटाबेस और यूज़र को अपडेट करना होगा ई एन वी वाले फाइल में और उसके बाद आपको इसको सेव करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पे पी एच पी माई एडमिन में जाना है और इसका जो डाटाबेस का फाइल होगा उसको आपको यहाँ पे इंपोर्ट करना होगा। तो फर्स्ट आपको यहाँ पे आपका जो भी डाटाबेस है उसको सिलेक्ट करना है, इंपोर्ट वाले ऑप्शन में आना है। उसके बाद आपको यहाँ पे डाटाबेस वाले फाइल को सिलेक्ट करके इसको इंपोर्ट करना है। ओके, तो वेबसाइट हमारा रेडी हो चुका है। नेक्स्ट आपको इसके एडमिन पैनल को एक्सेस करना होगा, तो उसके लिए आपको यहाँ पे स्लैश एडमिन लिख के लॉगिन करना होगा। तो सेम जिस तरह से मैंने आपको बताया था कि फर्स्ट आपको यहाँ पे कंपटीशन को सेट करना होगा, कैटेगरी को, और उसके बाद आप यहाँ पे मैनेज में जाके आपको जो भी कंपटीशन यहाँ पे सेट करना है वो आप यहाँ से कर सकते हो। ओके, और नेक्स्ट अगर आपको इसका क्रॉन जॉब सेट करना होगा तो यहाँ से आपको क्रॉन वाले कमांड को कॉपी करना होगा और सी पैनल में जाके आपको क्रॉन जॉब सेट करना होगा। तो इस तरह से आप खुद का एक lottery website बना सकते हो और इसका अगर आपको Source Code चाहिए तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो।